एक मंदर जो पलट देगा टोने टोटके का वार दोस्तों की भीड में दुश्मनों को पहचानना मुश्किल हो जाता है आप ही नहीं समझ सकते कि कब कौन आपके पीट पीछे वार कर आपको धोका दे कर चला जाए दोस्ती और प्यार के नाम पर दगा देने वाले भी बहुत लोग होते हैं आपकी कोई बात किसी को कितनी बुरी लग गए और इसका बदला लेने के लिए वो किस हद तक पहुँच जाएगा आप इस बात का अंदाजा भी नहीं लगा सकते बंगला मुकी एक ऐसी तंतर साधना है जिसके जरिये लोगो शिकरन मारन उच्टन आदी जैसी किरियाओं को अंजाम देते हैं अपने दुश्मन को हर तरह ज्यानी पहुचाने के लिए लोग इस तंतर साधना का परियोग करते हैं और तंतर मंतर पर विश्वास करने में लगें माने कि तो इससे बहतर और कोई विकल्प हो ही नहीं सकता तंतरिंग साधना को करने वाले लोगों का कहना है मुकदन जीतना हो या फिर किये गए टोटने के असर को शितिल करना हो तो बंगला मुकी इसका रामबान इलाज है जान करोगी माने तो बहारी शत्रू इतना नुकसान नहीं पहुचा सकता जितना अपने साथी और संबंदी पहुचा सकते हैं अगर परिवार का कोई सद्ध से अपनी परिवार का सद्ध से का साथ कुछ गलत कर रहा है तो भी पंगला मुखी के दुवारा उस तोने के असर को पलटा जा सकता है पंगला मुखी साधना के दौरा उन बरते जाने वाली सौधानिया और उसका मंत्र उ चंडाई नमा खौफनी बंगाले नमा किंगडानी किंगडानी तुरू तुरू ओ पंडाले भनने तुरू सधना तुरू तुरू ओ चंडाई ओ मनी ओ टंडाई जाना ओ खौफनाक हट जा शुकलाई पक्षा मक्षाए मौक्षाए कंदानी नमा उ चिंदानी नमा इस मंतर का जाब करें कोई आपका बाल भी बंका नहीं कर सकता और अगर आपके उपर कोई गलत असर करना चाहेगा तो असर उसी के उपर उल्टा हो जाएगा